Hello everybody, welcome back on our YouTube channel NIMBUS Learning powered by Engineers Academy. ये स्टूडेंट्स आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सबको पता है कि DRDO STA-B की पोजीशन पे सेप्टेम 10 में Tie-1 का रिजल्ट आ चुका है। तो सबसे पहले congratulations all of you guys जिनका भी STA-B में Tie-1 निकला है। अब वो अपीयर होंगे CBT 2 के लिए, जो कि एक प्योर technical आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। सो, आज मैं स्पेसिफिकली Chemical Engineering की बात करने वाला हूं, DRDO CEPTAM-10 STA-B Tier 1 जिनका भी क्लियर हुआ है। चलिए एक नजर डालते हैं कि सेप्टम आपका 10 क्या है। सो, सबको पता है कि डीआरडीओ क्या है, defence research and development organisation. ये इंडिया की एक प्रीमियर एजेंसी है in the department of defence research and development. My dear students, अगर मैं यहां पे बात करूं आपके स्पेसिफिकली, यहां पे आपकी पोस्ट थी सीनियर technical असिस्टेंट STA-B की पोजीशन थी और क्वालिफिकेशन इसमें Chemical Engineering डिप्लोमा चाहिए था। और यहां पे आपका जो नंबर ऑफ पोस्ट थी वो 35 पोस्ट थी, 35 पोस्ट पे ये फॉर्म आउट हुआ था। स्पेसिफिकली Chemical Engineering की मैं बात कर रहा हूं। पहला आपका Tie-1 हुआ, सीबीटी 1 हुआ, स्क्रीनिंग हुआ, जिसमें ये कुछ सिलेबस था जिसके मैक्सिमम मार्क्स 120 थे और आपको 90 मिनट्स का टाइम दिया गया था। माय डियर स्टूडेंट्स, ये आपकी कट ऑफ है जो कि डीआरडीओ ने कल ही रिलीज की है। और Tie-1 का रिजल्ट आने के बाद में हम अगर कट ऑफ की तरफ देखें तो General कैटेगरी का 89.97 जो कि अप्रोक्सीमेटली 90 मार्क्स, और OBC का 86.51, SC का 83.1 और ST का 53.43, ये आपका कट ऑफ आया है। तो सबसे पहले congratulations all the chemical engineers जिनका भी ये आपका Tie-1 निकला है। अब सेकंड स्टेप और फाइनल सिलेक्शन जिसके बेसिस पे होने वाला है वो आपका CBT 2 है, Tier-2 है। Tier-2 आपका purely technical सब्जेक्ट्स आने वाले हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, ये कुछ आपके Tier-2 है, Chemical Engineering होने वाला है, पूरा टोटली technical पेपर होगा जिसके अंदर मैक्सिमम मार्क्स 100 है और आपको मिनट्स इसके अंदर 90 दी जाएंगी, मतलब कि डेढ़ घंटे में आपको 100 क्वेश्चंस करने हैं। सो, बहुत सारे अब जिनका जो सेल्फ स्टडी कर रहे थे, हो सकता है किसी का कोई नॉन technical की प्रिपरेशन कर रहा हो, हो कर रहा होगा, तो Tie-1 का जो सिलेबस था वो नॉन technical जो प्रिपरेशन कर रहा है वो बच्चा आराम से उसको निकाल सकता था, क्योंकि उसका जो सिलेबस है वो एक ऐसा सिलेबस है जो लगभग लोग पढ़ते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो आपका Tie-1 निकला है, अब Tier-2 को आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। हम यहां से मान सकते हैं कि हमारे पास में अप्रोक्सीमेटली 3 मंथ्स हैं प्रिपरेशन के, जिसमें आपको technical सब्जेक्ट्स करने हैं। आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट लगेगी वो भी सिर्फ और सिर्फ technical डिसिप्लिन मतलब CBT 2 के स्कोर के बेसिस पे ही लगने वाले हैं। बहुत सारे कंफ्यूजन आपके होंगे, आज मैं उनके बारे में आज डिस्कशन करने वाला हूं।
चलिए तो एक बार हम यहाँ पे केमिकल इंजीनियरिंग के कैरिकुलम में कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं उनकी बात करें तो heat transfer, fluid mechanics, process dynamics and control, mass transfer, thermodynamics, chemical reaction engineering, chemical technology, mechanical operation, plant design economics and process calculation. ये आपके कुछ technical सब्जेक्ट हैं केमिकल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में। अब पूरा फोकस आपका सीबीटी टू पे होना चाहिए। अगर किसी का सीबीटी वन निकल गया है तो आप इर्द उर्द की इर्द गिर्द की सारी की सारी चीजों को छोड़ के आपको पूरी की पूरी अपनी जो प्रिपरेशन है, पूरा का पूरा फोकस आपको technical सब्जेक्ट्स पढ़ने में डालना है। जैसा कि आप सबको पता है कि NIMBUS Learning आपके लिए सितंबर में कोर्स लॉन्च किया था, शुरुआत हमने की थी और बिल्कुल आपसे पूछ के ही की थी कि आप इंटरेस्टेड हैं इस प्रिपरेशन के अंदर, और हमारे बहुत सारे बच्चों ने सीबीटी वन को है क्लियर किया है। और अब जो स्टूडेंट इधर उधर भी पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, now you have to focus on CBT two technical preparation. बहुत सारे ऐसे बच्चे जो technical को छुआ भी नहीं था और सीबीटी वन पे झुके हुए थे, सीबीटी वन के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे, अब अगर उन्होंने technical सब्जेक्ट्स को चालू नहीं किया क्यों, तो शायद मुझे लगता है कि थोड़ी प्रॉब्लमेटिक बात हो सकती है, क्योंकि final selection तो आपका सीबीटी टू पे ही होने वाला है। बहुत सारी चीजें हमने की, जैसे कि अभी भी मैं केमिकल रिएक्शन इंजीनियरिंग के प्रैक्टिस सेशन आपके लिए लेके आता हूं रोज यूट्यूब पे 7:30 टू 8:30 हम प्रैक्टिस करते हैं। और यहाँ पे आपको लगभग लगा आप मान लो कि अप्रोक्सीमेटली थ्री मंथ्स होंगे आपको, अगर हम प्रीवियस एनालिसिस को देखें कि आपको यहाँ पे जो technical सब्जेक्ट्स हैं वो करने हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आप NIMBUS Learning के एक नया बैच शुरू हुआ था थर्टीन्थ ऑफ December को, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और हम यहाँ पे एक पूरी प्लानिंग के साथ में, एक पूरी स्ट्रैटेजी के साथ में इन सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करेंगे, कॉन्सेप्चुअली कंप्लीट करेंगे। आपको डीपीपीज मिलती हैं, प्रैक्टिस शीट मिलती हैं आपको, एंड बैक एंड पे हम यूट्यूब पे आप सबके लिए जो सेल्फ स्टडी कर रहा है उसके लिए भी और जो हमारे स्टूडेंट हैं उनके लिए भी प्रैक्टिस सेशन हम जरूर आपके कंटिन्यू रखेंगे, अगर आपका सपोर्ट, अगर आपका प्यार अच्छे तरीके से बना रहा तो। सो डियर स्टूडेंट्स, अब बिल्कुल भी ढील नहीं करनी है। Now focus on your chemical subjects, क्योंकि इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, technical सब्जेक्ट्स हैं, इनका आपको अच्छे से कॉन्सेप्चुअली पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि डीआरडीओ में जो है एक सपना होता है किसी भी इंजीनियर का, चाहे वो किसी भी ब्रांच का हो, कि डीआरडीओ जैसी संस्था में आप काम करें, तो उसके लिए मेहनत करना पड़ेगा। और I think जिन्होंने टायर वन निकाला है वो मेहनती बच्चे हैं ही, और मेहनत करने से आप बेशक मुझे लगता है कि कतराएंगे नहीं। सो डियर स्टूडेंट्स, आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं एंड uh, आप इसको इस कोर्स के साथ में जुड़ें तो technical सेशंस जो हैं, अपने technical जो प्रिपरेशन है, अपनी technical सब्जेक्ट जो है, हम थोरोली अच्छे से इनको करेंगे। सो, अगर आपको और भी कोई क्वेरी हो या कुछ और भी आपको पूछना हो तो डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं eight zero five double three four double two five zero पे। चाहे आपको कोर्स के रिगार्डिंग लेना है, नहीं लेना है, या आपने खुद की सेल्फ प्रिपरेशन करनी है तो भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं, मेरी गाइडेंस ले सकते हैं। या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक गूगल फॉर्म मिलेगा, उसमें अपनी डिटेल्स फिल आउट कीजिए, हमारे एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेंगे और कुछ भी क्वेरी हो आपकी हम रिजॉल्व करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, So now this is for the chemical engineering subjects और मैक्सिमम मार्क्स 100 है और इसको हमें अब फोड़ना है। हमारे पास में टाइम जो है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास में, बट इतना टाइम है कि हम इन सब्जेक्ट्स को फोड़ सकते हैं। हमें यहाँ पे अब बहुत बेहतरीन तरीके से प्रिपरेशन करनी होगी। चलिए thank you so much guys, ये था आपके लिए वीडियो और मुझसे जुड़ने के लिए आप मेरे को नंबर पे मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट सेशन में आपकी कोई बेहतरीन सेशन लाते हुए। और हाँ, जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं मुझसे लाइव 7:30 इसी यूट्यूब चैनल पे जुड़ना ना भूलिएगा for the CRE practice session at the 7:30। Thank you so much, bye bye, take care and जय हिंद।
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.